इंजीनियरिंग का बेहतरीन नमूना, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बनते और बिगड़ते संबंधों की कहानी है दोस्तों स्वेज नहर की। स्वेज नहर विश्व के अंदर पहली ऐसी नहर थी जिसने एक बहुत बड़े रास्ते को, जो कि यूरोप से एशिया को जोड़ता था जलमार्ग के रास्ता, उसको छोटा कर दिया था और पूरे विश्व के लिए असीम संभावनाओं को इसने खोल दिया था कि मनुष्य चाहे तो इतने बड़े प्रोजेक्ट को अचीव कर सकता है। तो दोस्तों आज के इस लेक्चर में मैं चर्चा करूंगा स्वेज नहर की। मैं Saurabh Bharti आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Digital tyari के इस चैनल पर। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे स्वेज नहर की लोकेशन। देखिए, आप विश्व के इतने बड़े महासागर को जानते हैं, अटलांटिक, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, और इसमें से आप देखें तो यूरोप और अफ्रीका को बहुत ज्यादा उपयोग में लेना पड़ता है इंडियन ओशियन को। इंडियन ओशियन में भी आप देखें तो अरेबियन सी या अरब सागर से भी उनको जाना पड़ता है। मैं एक बार आपको इन सब की लोकेशन बताना चाहूंगा, आप थोड़ा सा ध्यान दें इधर। देखें, आप देखें तो ये यूरोप महाद्वीप है पूरा, है ना, और यूरोप महाद्वीप को भूमध्य सागर, ये बीच वाला जो पार्ट है भूमध्य सागर का है, इनको अगर भारत से व्यापार करना है, साउथ ईस्ट एशिया से व्यापार करना है, इवन चीन से व्यापार करना है, है ना, तो इनको जैसे पुर्तगाल है, इंग्लैंड है, फ्रांस है, जर्मनी है, डच है, ये सभी नाविक जो हैं पूरे अफ्रीका महाद्वीप का चक्कर लगाकर ये लोग इंडियन ओशियन, अरब सागर, यहाँ बंगाल की खाड़ी और आगे जाया करते थे। एक और मजे की बात यह है, चौदह सौ अंठानवे तक तो उनको यह मार्ग भी पता नहीं था। यूरोपीय व्यापारी सड़क मार्ग से यहाँ तुर्की तक पहुंचते थे। तुर्की में एक जगह है, आज भी है, इस्तांबुल, वहां पे ये एशियाई और यूरोपीय व्यापारी, अरबी व्यापारी, इनका ये मीटिंग पॉइंट था। यूरोपीय व्यापारी यहीं तक आते थे। पहला यूरोपीय यात्री जो जल मार्ग से भारत पहुंचा है वो वास्को डिगामा है चौदह सौ अंठानवे में। तो क्या उससे पहले यूरोप वाले भारत नहीं आते थे क्या? आते थे, जल मार्ग से नहीं आते थे, सड़क मार्ग से फिर भी आ जाते थे, है ना। तो आप देखें ये बहुत लंबा चक्कर है, बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत ज्यादा फ्यूल लगता है, एनर्जी भी लगती है। चलो, पर आप देखें तो यहां पर जैसे जैसे भूगोल का अध्ययन बढ़ता गया मनुष्यों का, तो उनको समझ में आया कि यार देखो ये भूमध्य सागर और ये एक और वाटर बॉडी है लाल सागर, इसके बीच में जो भूमि है वो उथली भी है, मतलब ज्यादा गहरी नहीं है। प्लस भूमध्य सागर और लाल सागर के बीच में ये जो डिस्टेंस है ये कंपैरेटिवली बहुत छोटा है। अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो हमें ये अफ्रीका महाद्वीप का जो चक्कर है इससे मुक्ति मिल जाएगी। और यहीं पर फिर प्लानिंग शुरू हुई।
भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ने की। ये एक और मैप है बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, अगर आप देखें इसको तो ये हमारा मेडिटेरेनियन सी यानी कि भूमध्य सागर है एशिया और यूरोप के बीच में, और यहां आप देखें तो ये रेड सी यानी कि लाल सागर है जो कि टेक्निकली अफ्रीका को अरब प्रायद्वीप से, अरेबियन पेनिनसुला से अलग करता है। अरेबियन पेनिनसुला एशिया महाद्वीप का भाग है। अब मैं जिसकी बात कर रहा हूं, आप देखें तो ये वाली जगह, यहां पर हमारा मिस्र देश है। कौन सा देश है? मिस्र देश है, इजिप्ट। ये मिस्र देश ही जो है यह जंक्शन है जो एक तरफ तो रेड सी के साथ यानी लाल सागर के साथ अपनी सीमा बनाता है, एक तरफ अपनी भूमध्य सागर के साथ सीमा बनाता है। और मिस्र तो बहुत लंबे समय तक, पुराने समय से एक ट्रेडिंग रूट पे रहा है, व्यापारिक मार्ग पे स्थित रहा है। आपको पता ही होगा, चाहे नील नदी हो, अरब के व्यापारी हो, मिस्र को, काहिरा को जरूर सब लोग जानते थे। और ये व्यापारी यहाँ के खास करके अरब के और अफ्रीका के इतने होशियार थे, इन लोगों को भारत आने का समुद्री मार्ग मालूम था, क्योंकि इनके पास तो लाल सागर, गल्फ ऑफ एडन, यानी कि इन सब का एक्सेस था, ये तो आराम से अरब सागर से आगे पहुंच जाते थे। पर इन्होंने कभी भी ये जल मार्ग यूरोपीय व्यापारियों के साथ शेयर नहीं किया। बड़ी अजीब बात है। चलिए, तो मेरे ख्याल से आपको ये लोकेशन समझ में आ गई होगी। मैं एक इसका एक स्पेसिफिक नाम भी आपको बताना चाह रहा हूं। आप देखें तो ये पूरा जो है ये मिस्र देश है वर्तमान में, ये पूरा अफ्रीका में है, है ना। नील नदी अफ्री बिल्कुल बीच में से इसके होकर बहती है। आप देखिए यहाँ पे आपको ये ट्रायंगुलर शेप के अंदर ये दिख रहा होगा, ये ये है तो अरब प्रायद्वीप का भाग है, परंतु आप ध्यान से देखें तो ये तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है। ये जमीन का टुकड़ा तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है और तीन तरफ से जो पानी से घिरा हुआ स्थान है या भूमि है उसको अपन बोलते हैं क्या? प्रायद्वीप। मिस्र के पास ये जो प्रायद्वीप है इसका नाम है सिनाई प्रायद्वीप। क्या नाम है? सिनाई प्रायद्वीप। हिस्टोरिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बाइबल वगैरह में इसका जिक्र आता है सिनाई प्रायद्वीप का। ये हजरत मूसा या मोजेस जिनको आप बोलते हैं, वो अपने स्लेव्स को आ, मिस्र के राजा से मुक्त कराकर इसी सिनाई प्रायद्वीप पर लेके आए थे। तो योजना बनी कि इसी सिनाई प्रायद्वीप को काट के अपन लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ देते हैं। अब ये योजना दोस्तों बहुत मैसिव थी, इसमें पैसा भी खूब लगना था, श्रम और इंजीनियरिंग भी खूब लगनी थी। तो ऐसी स्थिति में विश्व के वो देश जो टेक्नोलॉजी में और फाइनेंस के अंदर सबसे ज्यादा एडवांस है वो आगे आए। तो आप जानते ही हैं कि ये 19वीं और 20वीं शताब्दी तो किसको डेडिकेटेड थी? ऑब्वियसली बात है, ये डेडिकेटेड थी ग्रेट ब्रिटेन को। पूरे विश्व में उनका साम्राज्य फैला हुआ है।
ग्रेट ब्रिटेन के साथ साथ ही फ्रांस भी कोई बड़ी शक्ति, कोई कम बड़ी शक्ति नहीं था, वो भी इनके पीछे पीछे औद्योगिक उत्पादन में बहुत बड़ा साझेदार था। और दोस्तों आपको नहीं भूलना चाहिए ऑटोमन एम्पायर को, उस्मानी साम्राज्य, वर्तमान में जो ये तुर्की में है, लंबे समय से, लगभग आप समझिए तेरहवीं शताब्दी से तुर्की साम्राज्य जो है ये बहुत बड़े एक प्रायद्वीप के ऊपर, जो कि अपना हमारा एशिया माइनर का हिस्सा है, वो प्रायद्वीप एशिया माइनर कहलाता है वर्तमान में जहां तुर्की देश है। ये सऊदी अरब वाला पूरा हिस्सा, ये मिस्र के कुछ हिस्से यहाँ के, ये आ, तुर्की के कब्जे में, बात समझ रहे हैं? तो बहुत बड़ी शक्तियां ये तीनों, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और तुर्की, ये तीनों देश आपस में साथ में आते हैं और अठारह सौ अट्ठावन में एक कंपनी बनती है जिसे Suez canal, universal Suez ship canal company कहा जाता है। इसमें तीनों देश इन्वेस्ट करते हैं और इनके बीच में एग्रीमेंट ये होता है कि भाई ये जो रूट बनेगा हमारे लिए, इन तीनों शक्तियों के लिए ये रूट खुला रहेगा। बात समझ रहे हैं? ये रूट से लगातार हमारे जहाज जो है वो व्यापार कर सकेंगे। आपसी समझौता था, उस समय दोस्ती थी तो ये समझौता भी हो गया। पर इन्होंने कहा भाई हम तीनों इसमें कोई एक राज्य इसके ऊपर Suez Canal का प्रबंधन नहीं करेगा, अपन एक कंपनी बना देते हैं। तो उन्होंने एक कंपनी बनाई, universal Suez ship canal company. अब देखिए इस कंपनी को बोला गया कि अगले निन्यानवे साल के लिए हम आपको ये कैनाल का काम जो है इसका प्रबंधन, मेंटेनेंस लीज पर देते हैं। सारे देश एग्री हो गए, सबकी अपनी अपनी शेयरिंग थी। हालांकि दोस्तों इस मामले में सबसे बड़ी शेयर होल्डिंग जो थी वो ब्रिटेन की थी। भाई ये तीन पार्टनर है ना, ब्रिटेन, फ्रांस और तुर्की, इसमें सबसे बड़ी शेयर होल्डिंग किसकी है? ब्रिटेन की है। बात समझ रहे हैं? तो ऑब्वियसली बात है ज्यादा पंचायती भी ब्रिटेन की चलेगी और आगे भी ऐसा ही हुआ। तो चलिए निन्यानवे साल के लिए इनको लीज पर दे दिया। अठारह सौ अट्ठावन के आसपास इसका काम भी शुरू हो गया और 1869 के अंदर ये नहर अंतरराष्ट्रीय यातायात के लिए खोल दी गई। अब आप देखें तो कुछ इस तरीके से भूमध्य सागर और लाल सागर आपस में जुड़ गए। कुछ समय तक तो दोस्तों चीजें ठीक चली, है ना, कोई समस्या नहीं आई, परंतु आगे चलकर जो है ब्रिटेन के मन में थोड़ा सा बदलाव आ गया। अठारह सौ अट्ठासी के अंदर ब्रिटेन ने इन तीनों देशों के साथ, ये जो दो देश थे फ्रांस और ओटोमन, प्लस बहुत सारे दूसरे ऐसे छोटे बड़े जहाज थे जो अब स्वेज नहर से गुजरने लग गए थे और राजस्व बड़ी मात्रा में देते थे। तो ब्रिटेन ने ऐसा कहा कि देखिए अठारह सौ अट्ठासी की ये बात है कि देखो अगर कभी युद्ध हो जाता है।
अगर कभी युद्ध हो जाता है तो हम, मतलब हम ब्रिटेन वाले, हम इसको बंद कर देंगे, इस नहर के यातायात को बंद कर देंगे, बाकी शांति काल में ये खुली रहती है, हमें कोई तकलीफ नहीं। इससे पहले ऐसा कोई नियम कानून नहीं था। ब्रिटेन ने यहाँ पर यह प्रस्ताव रखा और उन्होंने कहा ठीक है, आपको अगर आपने ढंग से अगर प्रथम विश्व युद्ध का इतिहास पढ़ा है तो आपको प्रथम विश्व युद्ध के कारणों में एक कारण मिलेगा कि प्रथम विश्व युद्ध के अंदर जो ये गुप्त संधियां हुई, ये फ्रांस की, इटली की, बेल्जियम की, पोलैंड की, रूस की, ये ब्रिटेन की, इन्होंने आपस में बहुत अलायंस किए कि अगर वो देश मेरे पे आक्रमण कर देगा तो तुम मुझे बचाने आ जाना, और उसने कर दिया तो मैं तुम्हें बचाने आ जाऊंगा। इस तरह की आपसी गुप्त संधियां जो हैं, इनकी वजह से यूरोप का माहौल बहुत टेंशन में आ गया। साथ ही साथ अब ब्रिटेन, अब यूरोप के अंदर ये जो औद्योगिकीकरण की दौर थी उसमें जर्मनी भी कूद गया था और जर्मनी बड़ा तेजी से आगे बढ़ रहा था। बात समझ रही? तो ब्रिटेन को इस बात का आभास हो गया था कि कभी ना कभी यहाँ पे खतरा हो सकता है। बात समझ रहे? 1904 आते आते ब्रिटेन ने यहां से होने वाला जो व्यापार है, यहां से होने वाले जो भी आ, माल गुजरते हैं, जहाज गुजरते हैं, उन सब पे पूरा नियंत्रण कर लिया। और अल्टीमेटली आपको पता ही है कि 1914 के अंदर फिर प्रथम विश्व युद्ध हुआ। इस प्रथम विश्व युद्ध में दोस्तों जर्मनी, फ्रांस को और तुर्की को दोनों को ही बड़ी हानि झेलनी पड़ी। हालांकि फ्रांस जो है वो विजेता गुट का हिस्सा होता है, तुर्की जो है वो भी इस युद्ध के अंदर बिल्कुल ही कोलैप्स हो जाता है। इतना कोलैप्स हो जाता है तुर्की कि तुर्की का राजतंत्र खत्म हो जाता है। आज जो आप तुर्की देश देखते हैं उसका इसी के बाद प्रथम विश्व युद्ध के बाद ही उद्भव होता है और तुर्की को अपने ओरिजिनल जो उनकी रियासत हुआ करती थी उसका बहुत बड़ा हिस्सा खोना पड़ता है। और ये सऊदी अरब के, मिस्र के ये जो इलाके हैं ये ब्रिटेन और फ्रांस आपस में बांट लेते हैं। बात समझ रहे हैं? तो यहां पर आप देखेंगे कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद एक पूरा जिसको बोलते हैं आधिपत्य सा हो गया है किसका, ग्रेट ब्रिटेन का। तो भाई अब दूसरा विश्व युद्ध भी होता है। दूसरे विश्व युद्ध में दोस्तों क्या होता है कि एक और घटना होती है जब संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण होता है। संयुक्त राष्ट्र संघ कहता है कि भाई अगर किसी भी देश का किसी अन्य देश पर आधिपत्य है, अधिकार है, तो आप उसको छोड़ दीजिए। तो विश्व के बहुत सारे देश फ्री होने लगते हैं। मिस्र देश भी इसी दौरान फ्री होता है। और अब मिस्र देश जो है वो डिमांड कर देता है कि भाई हमें इस स्वेज नहर के ऊपर हमारा आधिपत्य चाहिए क्योंकि हमारा अलग देश है। ब्रिटेन यहाँ पर क्या कर रहा है? तो ब्रिटेन क्या करता है, ब्रिटेन ये कहता है कि चलिए, ये 1948 की बात है, ब्रिटेन इस बात पे एग्री हो जाता है कि देखो भाई जब इसकी 99 साल की लीज खत्म हो जाएगी स्विज शिप कैनाल कंपनी की, जो कि अठारह सौ अट्ठावन में बनाई थी, 99 साल की लीज थी, तब हम आपको इसका हस्तांतरण कर देंगे, पर अभी तो हम ही खड़े रहेंगे यहाँ पे। उन्होंने, ब्रिटेन वालों ने अपनी सेनाएं Suez Canal से नहीं हटाई।
उन्नीस सौ इक्यावन आया तो मिस्र के अंदर पॉलिटिकली भी और जिसको बोलते हैं एग्रेसिवली मिस्र वालों ने आंदोलन चलाया कि Suez Canal आपको खाली करना ही पड़ेगा, Suez Canal पे हमारा अधिकार है। इसे स्वेज क्राइसिस भी कहा जाता है। ये उन्नीस सौ इक्यावन की बात है। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ चौपन तक बहुत खींचातानी हुई। उन्नीस सौ चौपन में ग्रेट ब्रिटेन और मिस्र की सरकार के बीच में एक समझौता हुआ कि ग्रेट ब्रिटेन जो है यहां से अपनी सेनाएं हटा लेगा दो साल के लिए, और जब वो निन्यानवे साल का एग्रीमेंट कंप्लीट हो जाता है तब हम आगे चर्चा करेंगे भाई आगे की क्या पॉलिसी रहेगी, किस प्रकार से हम आपस में राजस्व का बंटवारा करेंगे वगैरह वगैरह। ये बात पे दोनों उन्नीस सौ चौपन में एक एग्रीमेंट कर लेते हैं। पर जैसे ही ब्रिटेन यहां से सेनाएं हटाता है, कंप्लीट सेना हटाता है, वैसे ही इस एग्रीमेंट का उल्लंघन करके मिस्र जो है वो स्वेज नहर पे कब्जा कर लेता है और उन्नीस सौ छप्पन के अंदर स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है। वर्तमान में स्वेज नहर से जो भी व्यापार होता है, स्वेज नहर का नियंत्रण, स्वेज नहर का मेंटेनेंस, ये सभी मिस्र देश करता है। तो आप दोस्तों, आपने एक बात देखी, अंतरराष्ट्रीय राजनीति में या राजनीति में ही मैं तो कहना चाहूंगा, दोस्ती और दुश्मनी स्थायी नहीं होती है। तो आप भी अपने जो राजनीतिक रूप से अगर कोई आप किसी दल को पसंद करते हैं, नापसंद करते हैं, स्थायी मत रहिए। कभी भी इनके आपसी संबंध मधुर हो सकते हैं, कभी भी बिगड़ सकते हैं। ये आप मेरे पीछे स्वेज नहर की कुछ तस्वीरें देख सकते हैं, बड़ा विहंगम दृश्य लगता है। अभी स्वेज नहर दो हज़ार बीस के इसमें चर्चा में भी रहा था। स्वेज नहर के अंदर एक जहाज जो है ऐसे फंस गया था, टेढ़ा हो गया था ये जहाज, है ना। तो लंबे समय तक करीबन पाँच छह दिन तक स्वेज नहर का ये यातायात प्रभावित रहा। अरबों डॉलर का नुकसान जो है इस एक छोटी सी गलती के कारण हुआ। बात समझ रहे हैं? तो स्वेज नहर बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। मैंने आपसे काफ़ी चर्चा करी स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कैसे हुआ, बनाया कब गया था, क्या इसकी कहानी है। आपको मेरा ये लेक्चर कैसा लगा आप इसको मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए और भी दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए। दोस्तों ऐसी जानकारियाँ हमें होना बहुत ज़रूरी है, है ना। इससे हमारा विवेक और बढ़ता है, जानने की इच्छाएं बढ़ती हैं, है ना, और दिमाग को लगातार कुछ ना कुछ ऑयल मिलता रहता है, है ना। सीखने की जो हमारी उम्र है वो कभी ख़त्म नहीं होती है और सीखने के लिए जो चीज़ें हैं, जो ज्ञान है, वो भी कभी ख़त्म नहीं होता है। तो लगातार पढ़ते रहिए, वीडियो देखते रहिए। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।
Please like, share, subscribe, digital tyari.